Good day all of you. मैं महेंद्र सिंह आर्य, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान। आज हम महात्मा गांधी की तीसरी ऑनलाइन क्लास के अंदर हम महात्मा गांधी के सत्याग्रह के विचारों का अध्ययन करेंगे, उस पर चर्चा करेंगे कि महात्मा गांधी जी के जो सत्याग्रह विचार थे वो उनमें उनके जो विचार थे उनमें किन किन बिंदुओं का समावेश किया गया है। इसके जो पूर्व की क्लास थी उसमें हमने महात्मा गांधी का जीवन परिचय, उनके परिवार के बारे में, माता के पिता, उनके माता पिता पत्नी के बारे में विचार किए, चिंतन किए हमने। और साथ ही हमने गांधी जी की प्रमुख कृतियाँ थी, प्रमुख रचनाएं कौन सी थी उनके बारे में हमने चर्चा की। और साथ में गांधी जी जो प्रमुख विचार थे सत्य और अहिंसा, उसके बारे में पिछले जो ऑनलाइन क्लास थे उसमें हमने अध्ययन किया। और साथ ही अहिंसा के जो तीन प्रकार थे कौन कौन से, जागृत अहिंसा, दूसरा औचित्यपूर्ण अहिंसा और तीसरा भीरुओं की अहिंसा, उस पर हमने विचार किया। आज की जो ऑनलाइन क्लास में हम सत्य सत्याग्रह के जो बिंदु हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। जिन भी बच्चों ने, विद्यार्थियों ने जो नोट्स नहीं लिखे हैं या स्क्रीनशॉट नहीं लिया, वो स्क्रीनशॉट लेकर अपने नोटबुक में उतार लें, क्योंकि इससे आपको इस टॉपिक को, महात्मा गांधी की जो टॉपिक है उसको समझने में आसान रहेगी। महात्मा गांधी की जो ये तीसरी ऑनलाइन क्लास है, ठीक है ना, तो इसमें आप इन बिंदुओं को रखा ध्यान में रखते हुए अगर आप पढ़ेंगे तो आप अच्छे से ही इस टॉपिक को अच्छे से समझ सकते हैं। ये टॉपिक आपके जीवन में बचपन से ही जुड़ा है और वर्तमान में और भविष्य में ही जुड़ा रहेगा। जो गांधी जी के प्रमुख विचार थे, ठीक है ना, सत्याग्रह का विचार, सत्य का विचार, अहिंसा का विचार, है ना, और उनके राजनीतिक विचार, आर्थिक विचार, सामाजिक विचार, धार्मिक विचार, शिक्षा संबंधी विचार, ये जो उन्होंने जो भारतीय संस्कृति को, भारतीय सभ्यता को जो then दी है, जिसके कारण गांधी जी को आज भी वर्तमान में याद रखा जाता है। तो उन्हें समझने के लिए आप इन बिंदुओं को अपने नोटबुक में उतार कर अपने अध्ययन में समावेश कर सकते हैं। तो आइए चले, आप जिन्होंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है, नोटबुक में नहीं उतारा, वो उन्हें नोटबुक में उतार कर अच्छे से इसे समझने का प्रयास करते हैं। आज हम के इस टॉपिक में हम सत्याग्रह संबंधी इससे जो पूर्व के विचार में इनमें हमने इन सभी चीज़ों का अध्ययन कर लिया। और आज के टॉपिक के अंदर हम इन सत्याग्रह के विचार, असहयोग आंदोलन, अनशन, सविनय अवज्ञा, इस तरह प्रव्रजन, हड़ताल आदि जो प्रमुख बिंदु हैं उन पर हम विचार करेंगे। अब हम आज के जो बिंदु हैं उसमें सत्याग्रह के बारे में विचार करेंगे। सत्याग्रह था क्या? गांधी जी सत्य और अहिंसा, साध्य और साधना की श्रेष्ठता तथा व्यक्ति की नैतिक प्रवृत्ता में दृढ़ आस्था थी और अपने इन्हीं विश्वासों के आधार पर उन्होंने बुराई के प्रतिरोध के एक नवीन मार्ग का आविष्कार किया, जिसे क्या नाम दिया? बुराई के प्रतिरोध में नवीन मार्ग का आविष्कार किया, जिसे क्या नाम दिया? सत्याग्रह। सत्या मतलब सत्य के प्रति आग्रह, ठीक है। उन्होंने सत्य और अहिंसा, अहिंसा कौन से? सत्य और अहिंसा, जिसका हमने पिछली ऑनलाइन क्लास में अध्ययन किया, ठीक है ना। सत्य और अहिंसा, साध्य और साधना, की श्रेष्ठता, नैतिक पवित्रता पवित्रता, ठीक है, में दृढ़ विश्वास रखते हुए उन्होंने बुराई का प्रतिरोध करना, बुराई का प्रतिरोध मतलब उसे हटाने की कोशिश करना और नवीन मार्ग का जो उन्होंने आविष्कार किया, तो उन्होंने क्या नाम दिया? सत्याग्रह। सत्याग्रह की पद्धति गांधी जी की राजनीति को विशेष और अपूर्व then है। स्वयं गांधी जी के शब्दों में अपने विरोधियों को दुखी बनाने के बजाय स्वयं को दुख में डालकर सत्य पर विजय करना ही सत्याग्रह। आप इसे कोटेशन को लिख सकते हैं, मतलब अपने विरोधियों को दुखी करने के बजाय स्वयं को दुख में डालकर सत्य पर विजय करना है। क्या है? अपने विरोधियों को तो अपने जो दुश्मन है, शत्रु है, उसको दुखी करने के बजाय क्या करना, खुद को दुखी करके सत्य पर विजय प्राप्त करना ही क्या है, सत्याग्रह है। सत्याग्रह शक्तिशाली और वीर मनुष्य का शस्त्र है। जैसे मैंने आपको एक कोटेशन पिछली क्लास में बताई थी कि क्षमा वीरस्य भूषणम, ठीक है, क्षमा किसका है? वीरों का भूषण है, ठीक है। एक सत्याग्रही अपने प्रतिद्वंदों के आध्यात्मिक संबंध स्थापित कर लेता है और उसमें ऐसा विश्वास उत्पन्न कर देता है कि वे बिना अपने को नुकसान पहुंचाए उनको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। सत्याग्रह तो सत्य की विजय हेतु किए जाने वाला आध्यात्मिक संघर्ष का नाम है। सत्याग्रह क्या है? सत्य की विजय हेतु किए जाने वाला आध्यात्मिक और नैतिक संघर्ष है। कौन सा संघर्ष है? आध्यात्मिक और नैतिक संघर्ष को क्या नाम दिया? सत्याग्रह, ठीक है। अगला जो बिंदु है वो है सत्याग्रही गुण, कि सत्याग्रही जो होता है उसके क्या क्या गुण होते हैं। गांधी जी के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति सत्याग्रह के सिद्धांत पर आचरण नहीं कर सकता। सत्याग्रह में कुछ विशेष गुण होने चाहिए। उनके अनुसार सत्याग्रह के लिए आवश्यक है कि वे सत्य पर चलने वाला हो। क्या हो? सत्य पर चलना वाला हो, अनुशासन में रहने का अभ्यस्त हो, मनसा वाचा कर्मणा अहिंसा में विश्वास करना वाला हो। मतलब मतलब वन, वचन और कर्म, किसी से मन से किसी को दुख ना पहुंचे, वचन से किसी को दुख ना पहुंचे और वचन और कर्म से किसी को दुख ना पहुंचे, हमारे कर्म से जो हम करते हैं उससे। मनसा वाचा कर्मणा मतलब मन, वचन और कर्म से किसी को कोई अहिंसा या दुख <clears throat> ना पहुंचे। सत्याग्रही कभी कभी उद्देश्य को प्राप्ति के लिए, सत्याग्रही कभी अपने उद्देश्य को प्राप्ति छल, कपट, झूठ, हिंसा इत्यादि का आश्रय नहीं लेता। जो सत्याग्रही होता है वो कभी भी अपने उद्देश्य की प्राप्ति के लिए छल, कपट, झूठ, हिंसा आदि ये प्रमुख साधन है उसका प्रयोग नहीं करता, उसका आश्रय नहीं लेता। <clears throat> वे जो भी करता है खुले रूप में करता है और अपनी कमजोरियों वे भूलों को छिपाने के बजाय उन्हें खुले रूप में स्वीकार करने के लिए तत्पर रहता है। जो मुख्य बिंदु आ रहा है उसे आप, आप नो अपनी नोटबुक में विशेष से नोट कर लें। गांधी जी हिंद स्वराज्य में सत्याग्रह के लिए ग्यारह व्रत, ठीक है ना, ग्यारह व्रत, जैसे पहले पंचमहाव्रत बताया उसमें अब क्या जोड़ दिया, ग्यारह व्रत। तो ग्यारह व्रत हैं वो क्या क्या हैं? ये ग्यारह ग्यारह व्रत अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, अप्रज्ञ। जो पंचमहाव्रत थे पहले ये अपन पढ़ चुके, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और परिग्रह, ठीक है। ये पंच महाव्रत थे जो आज भी जैन धर्म के अंदर आ, मिलते हैं, आपको देखने को मिलते हैं। और जो गांधी जी ने ग्यारह व्रत दिए उनमें क्या क्या है? पंच तो पांच तो ये हो गए। छठा शारीरिक श्रम, क्या है? शारीरिक श्रम, ऐस्वाद, निर्भयता, सभी धर्मों को समान दृष्टि से देखना, स्वदेशी और अस्पृश्यता निवारण। <coughs> तो कितने हो गए? पाँच प्लस छः कितने हो गए? ग्यारह व्रत। तो गांधी जी ने सत्याग्रह के जो हैं ग्रह में ग्यारह गुण होने चाहिए, जिसमें आज के जैन धर्म में पांच महाव्रत, पंच महाव्रत के अंदर पांच जो चीज़ें बताई जाती है वो चीज़ें, और छः अलग जो चीज़ें उनमें शारीरिक श्रम, ऐस्वाद, निर्भयता और सभी धर्मों के प्रति समान दृष्टि रखना, स्वदेशी और अस्पृश्यता निवारण, जो ही ये थे गांधी जी के सत्याग्रह के गुण थे। नेक्स्ट, हालांकि <coughs> सत्याग्रह के विभिन्न रूप, मतलब गांधी जी ने सत्याग्रह में किन किन रूपों का आ, किन किन रूपों को ग्रहण किया, किन किन रूपों को अपनाया, ठीक है। तो मैंने आपको शॉर्टली आपको बता देता हूँ कि असहयोग आंदोलन कब हुआ, उन्नीस सौ बीस से शुरू हुआ। कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ बीस से। उन्नीस सौ बाईस में उसे स्थगित कर दिया। कब किया? उन्नीस सौ बाईस में स्थगित, रोक दिया। क्यों रोका? चोरा चोरी हत्याकांड के कारण, ठीक है। चोरा चोरी क्या था? उत्तर वर्तमान उत्तर प्रदेश के गोरखपुर नामक स्थान के पास में चोरा चोरी नामक स्थान पर एक थाने पर जो जनता थी उनकी भीड़ ने, आक्रोशित भीड़ ने उस पर थाने में आग लगा दी, जिससे क्या हुआ, एक थानेदार सहित इक्कीस जनों की मौत हो गई। तो गांधी जी ने जो गांधी जी का मूल मंत्र क्या था? सत्य और हिंसा। लेकिन वहां पर हिंसा होने के कारण गांधी जी ने इस सहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया, ठीक है ना। ध्यान रखें आप लोग, समझ लें आपको। नेक्स्ट जो अगला बिंदु है वो है सविनय अवज्ञा आंदोलन। पहला तो अपन ने पढ़ा दिया, सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था? उन्नीस सौ तीस से बत्तीस तक। कब था? तीस से बत्तीस तक। तो गांधी जी ने दूसरा जो आंदोलन किया सविनय अवज्ञा आंदोलन, मतलब विनयपूर्वक किसी की आज्ञा की अवहेलना या उल्लंघन करना, किसी अंग्रेज सरकार या जो ब्रिटिश सरकार थी उसकी आज्ञा की उल्लंघन करना। तो गांधी जी ने दूसरा जो आंदोलन चलाया सत्याग्रह के रूप में, वो क्या था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, ध्यान रखें। और गांधी इरविन समझौता हुआ था उन्नीस सौ इकतीस में, तो उसके बाद में जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ उसके कारण उसमें भी उसमें भी सविनय अवज्ञा आंदोलन में रोक लगा दी गई।
नेक्स्ट है तीसरा, हिजरत या प्रवजन। <coughs> समझे इन चीजों को। सत्याग्रह के प्रयोग में पहला क्या नाम दिया? सेवन असहयोग आंदोलन 1920 से 22, फिर बाद में दूसरा असहयोग आंदोलन, और तीसरा है हिजरत या प्रवजन, माइग्रेशन बोलते हैं इंग्लिश में, क्या बोलते हैं? माइग्रेशन। सत्याग्रह का एक रूप हिजरत है, जिसका अर्थ है स्थायी निवास का स्वैच्छिक परित्याग, मतलब जिस स्थान पे आप रह रहे हो उसका स्वैच्छिक परित्याग करना, मतलब उस स्थान को छोड़ देना। ऐसे व्यक्ति जो अपने आप को पीड़ित अनुभव करते हैं, आत्मसम्मान रखते हुए उस स्थान में नहीं रह सकते, मतलब जो आदमी अपने आप को पीड़ित महसूस कर रहे हैं और अपने आत्मसम्मान को बचाने के लिए उस स्थान पर वे नहीं रह सकते, और हो सकता है अपनी रक्षा के लिए हिंसक शक्ति नहीं रखते हो, मतलब निर्बल है या कमजोर है, तो वो अपने स्थान को छोड़कर, मतलब स्थायी स्थान को छोड़कर अपनी इच्छा से एक स्थान से छोड़कर दूसरे स्थान पर चले जाना क्या कहलाएगा? हिजरत या प्रव्रजन। सन अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह में बारडोली और सन उन्नीस सौ उनचालीस में विठ्ठलगढ़ और लिमड़ी की जनता ने गांधी जी के द्वारा हिजरत का सुझाव दिया गया। नेक्स्ट जो प्रमुख बिंदु सत्याग्रह में वो क्या है? अनशन। क्या है? अनशन। सत्याग्रह के अन्य रूप में अनशन, जिसका आजकल बड़ा गलत प्रयोग होने जाने लगा है। <clears throat> गांधी जी से अत्यधिक उग्र अस्त्र समझते थे। उनका विचार था कि अपना कि इसे अपनाने में अत्यधिक सावधानी बरती जानी चाहिए। अनशन केवल कुछ अवसरों और आत्मशुद्धि या अत्याचारों के हृदय परिवर्तन के लिए किया जाना चाहिए। मतलब जो थे अनशन क्या था कि जो अत्याचारी थे उस समय, अत्याचारी कौन थी? ब्रिटिश सरकार। उनके हृदय में, उनके मन में परिवर्तन करने के लिए अनशन का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। और अनशन में बिना भूख प्यास के, बिना खाने के, बिना पीने के, बिना रहने के, तो अनशन इस तरह से किया जाता था। वो क्या, उनसे क्या होता था कि अगर जो अत्याचारी थे उनके हृदय में परिवर्तन आए कि ये आदमी भूखा है, प्यासा है, वो अपने मांगों के लिए अपने प्रयत्न कर, कर रहा है, अपने अधिकार, अपने कर्तव्य को मांग रहा है, ठीक है, तो उसके आत्म जो अत्याचारी थे उसके आत्मशुद्धि और हृदय परिवर्तन के लिए जो अपनाई जाने वाली विचारधारा थी उसको क्या नाम दिया गया? अनशन। क्या नाम दिया गया? अनशन। इसके अतिरिक्त इस अस्त्र के प्रयोग हर किसी व्यक्ति द्वारा नहीं वरन आत्म आध्यात्मिक बल संपत्ति व्यक्ति के द्वारा ही किया जा सकता है। मतलब जो आध्यात्मिक आध्यात्मिक बल, मतलब जिनको भूख प्यास रहने सहने बोलने सभी चीज़ में वो कष्ट सहने की शक्ति रखता है आध्यात्मिक बल, तो उसके द्वारा ही किया जाना चाहिए, क्योंकि इसके सफल प्रयोग के लिए मानसिक शुद्धता और अनुशासन और नैतिक मूल्य, ठीक है ना, मानसिक शुद्धता, अनुशासन और नैतिक मूल्य, मतलब नहीं खाना तो नहीं खाना, नहीं पीना तो नहीं पीना है, शरीर को कष्ट देना तो देना है, तो मानसिक शुद्धता, अनुशासन और नैतिक मूल्यों की आस्था के लिए अधिक अधिक आवश्यकता होती है। किसके लिए? अनशन के लिए। नेक्स्ट जो अगला बिंदु है वो है हड़ताल।
क्या है? हड़ताल। गांधी जी ने सत्याग्रह के जो पांचों प्रयोग नाम दिया, उसमें क्या नाम दिया? हड़ताल। सत्याग्रह का एक अन्य रूप हड़ताल है, किंतु हड़ताल के संबंध में गांधी जी का विचार है समाजवाद और साम्यवादियों से भिन्न है। गांधी जी वर्ग संघर्ष की जो धारणा में विश्वास नहीं करते थे और उनके अनुसार हड़ताल आत्मशुद्धि के लिए किया जाने वाला एक स्वैच्छिक परिवर्तन है, जिसका लक्ष्य स्वयं कष्ट सहते हुए विरोधियों के हृदय में परिवर्तन करना है। जैसा कि अनशन में ये भी, अनशन में भी यही चीज़ें थी। क्या थी कि स्वयं कष्ट सहते हुए विरोधी के हृदय में परिवर्तन करना। गांधी जी के अनुसार हड़ताल करने वाले व्यक्ति की मांग मांगे, जो हड़ताल की जो मांगे होती है वो नितांत स्पष्ट और उचित होनी चाहिए। <clears throat> यहाँ ये उल्लेखनीय है कि गांधी जी ने न केवल आंतरिक क्षेत्र में वरन देसी आक्रमण की स्थिति में भी सत्याग्रह का सुझाव दिया। हिटलर द्वारा इंग्लैंड पर आक्रमण किए जाने पर उन्होंने इंग्लैंड को ये परामर्श दिया कि इन परिस्थितियों में सत्याग्रह की सीमा तक सफल हो सकता है। इस संबंध में अनेक विचारों के उनके काफ़ी मतभेद थे। तो और आज हमने विचार बिंदु जो सत्याग्रह का जो बिंदु था किनका, गांधी जी का, उसमें हमने असहयोग आंदोलन, सेवन अवैध आंदोलन, हिजरत या प्रव्रजन, अनशन और हड़ताल आदि बिंदुओं पर हमने चर्चा की। आइए चलते हैं अगले बिंदु की ओर। अगला जो बिंदु है वो है राज्य के संबंध में गांधी जी के विचार। जैसे बोर्ड पे मैंने अगला बिंदु लिख रखा था कि गांधी जी के अपने जो राज्य संबंधी विचार थे, ठीक है, इसमें अलग अलग जो राजनीति शास्त्री है जिनमें सभी के अलग अलग में राज्य के संबंध में अलग अलग विचार है कि राज्य एक कृत्रिम संस्था है, कोई साध्य मानता है, कोई साधन मानता है, ठीक है, तो किस कोई व्यक्ति को इसके व्यक्ति की पूर्वगामी संस्था मानता है, तो सबके अलग अलग, कोई राज्य की देवी प्रकृति मानता है, कोई ईश्वरीय अवतार मानता है, तो मतलब सभी के अलग अलग राज्य के संबंध में अलग अलग मत है। तो गांधी जी के बारे में, गांधी जी राज्य के संबंध में क्या मत रखते हैं? समाज में राज्य के स्थान के संबंध में विभिन्न राजनीतिक विचारधाराओं का अधिक मतभेद रहा था। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सभी जो राजनीतिक विचारधारा के व्यक्ति हैं वो सब अलग अलग मतभेद रखते हैं। इसके संबंध में आदर्शवाद जैसी कुछ विचारधाराओं के द्वारा तो व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों में राज्य को साध्य के रूप में स्वीकार कर लिया जाता है, किंतु गांधी जी राज्य को इतना अधिक महत्व देने के लिए तैयार नहीं थे। उनके अनुसार गांधी जी राज्य के संबंध में क्या कहता है, व्यक्ति राज्य का राज्य सॉरी व्यक्ति साध्य तथा राज्य एक साधन मात्र है। क्या है? व्यक्ति साध्य और राज्य एक साधन मात्र है। <clears throat> नोट कर ले गांधी जी के मत जो विचार थे उसमें एक प्रमुख बिंदु एक लाइन में अगर समझना चाहते हैं तो वो क्या है, व्यक्ति साध्य और राज्य क्या है, एक साधन है। व्यक्ति क्या है, एक साध्य, मतलब साधन प्राप्त करने का एक तरीका, राज्य क्या है, एक साधन है।
राज्य की उत्पत्ति मनुष्य के लिए हुई, न कि मनुष्य की राज्य के लिए। राज्य की उत्पत्ति मनुष्य के लिए हुई है, ठीक है। राज्य की उत्पत्ति किसके लिए हुई? मनुष्य के लिए, न कि मनुष्य की राज्य के लिए। गांधी जी राज्य को सामाजिक उत्थान और जन कल्याण का एक साधन मात्र मानते थे। गांधी जी के द्वारा राज्य की सत्ता का विरोध किए जाने के प्रमुख रूप निम्न कारण दिए जा सकते हैं कि गांधी जी राज्य की सत्ता का विरोध किस कारण से किया। पहला, गांधी जी दार्शनिक आधार पर राज्य का विरोध करते हुए गांधी जी का विचार है कि राज्य व्यक्ति को नैतिक विकास की ओर मार्ग प्रशस्त नहीं करता। राज्य व्यक्ति के नैतिक विकास का मार्ग प्रशस्त नहीं करता। व्यक्ति के नैतिक विकास तथा आंतरिक इच्छाओं की कामनाओं पर निर्भर है, लेकिन राज्य की संगठन शक्ति पर आधारित होने के कारण व्यक्ति के केवल बाहरी कार्यों को ही प्रभावित कर सकता है। राज्य अनैतिक इसलिए है कि वे हमें सब कार्यों की सब कार्य अपनी इच्छा से नहीं वरन दंड के भय। ध्यान करना, ये चीज़ क्या है कि राज्य अपनी राज्य हमें सब कार्य अपनी इच्छा से नहीं वरन दंड के भय और कानून की शक्ति से बाधित कराना चाहता है। तो राज्य की सत्ता का विरोध गांधी जी ने किया। गांधी जी अहिंसक पुजारी थे और राज्य एक हिंसात्मक मूलक संगठन, इसके कारण भी उनके द्वारा राज्य का विरोध किया गया। तो ये थे गांधी जी के राज्य संबंधी विचार। गांधी जी राज्य को एक आवश्यकता, एक आवश्यक बुराई के रूप में स्वीकार किया कि राज्य क्या है, एक आवश्यक बुराई है। राज्य क्या है, एक आवश्यक बुराई है। वो राज्य के क्या मानते थे, साधन और व्यक्ति को साध्य मानते थे। व्यक्ति को क्या मानते थे, राज्य के कोई राज्य के अंदर राज्य क्या है, साधन। क्या है, साधन। और व्यक्ति क्या है, साधन। क्या है, व्यक्ति साधन, सॉरी साध्य, व्यक्ति साध्य है और राज्य साधन है, ठीक है। और राज्यों को क्या मानते थे वे, एक आवश्यक बुराई मानते थे। और साथ ही स्वीकार करते हुए गांधी जी ने राज्य का प्रभाव और शक्ति को कम से कम करने का प्रयत्न किया, जिससे राज्य सत्ता में होते हुए भी व्यक्ति वास्तविक रूप में सत्ता प्राप्त कर सके। इस संबंध में गांधी जी ने तीन सुझाव दिए जो इस प्रकार है। गांधी जी ने जो तीन सुझाव दिए हैं वो क्या है राज्य के संबंध में, वो है पहला सत्ता का विकेंद्रीकरण। सत्ता का विकेंद्रीकरण का अर्थ मैंने आपको पहले भी अपनी जो क्लास हुई थी राजा राम मोहन राय की, तिलक की, तो उसमें ये शब्द आया था विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण मतलब शासन सत्ता एक व्यक्ति के हाथ में ना हो। केंद्रीकरण का अर्थ क्या होता है, शासन सत्ता जब एक व्यक्ति के हाथ में होती है तो उस व्यवस्था को किस नाम से जाना जाता है, सत्ता का केंद्रीकरण। जब एक व्यक्ति के हाथ में होती है तो क्या कहा कहा जाता है, सत्ता का <coughs> केंद्रीकरण। लेकिन वही सत्ता बहुत से व्यक्तियों के हाथ में दे दी जाती है तो क्या कही जाएगी, सत्ता का विकेंद्रीकरण।
तो गांधी जी क्या चाहते थे कि सत्ता का केंद्रीकरण नहीं हो, सत्ता का विकेंद्रीकरण हो विकेंद्रीकरण हो। अगर सत्ता एक व्यक्ति के हाथ में हो जाएगी, सत्ता एक सत्ता पर वे मना मनमाना अपना व्यवहार करने लगेगा तो वो कौन सी प्रवृत्ति में बदल जाएगा राज्य? तानाशाह राज्य। कौन सा राज्य बन जाएगा? तानाशाह या आतताई राज्य बन जाएगा। दूसरी, राज्य का कार्यक्षेत्र न्यूनतम। दूसरा जो बिंदु उन्होंने बताया वो क्या है? राज्य का कार्यक्षेत्र न्यूनतम। राज्य सत्ता की, राज्य सब पढ़ रहे हैं महात्मा गांधी के राज्य संबंधी विचार। क्या पढ़ रहे हैं? महात्मा गांधी की राज्य संबंधी विचार में जो राज्य की आवश्यकता है, राज्य की सत्ता पर नियंत्रण, वो उसके बारे में पढ़ रहे हैं कि सत्ता राज्य की जो सत्ता है वो क्यों होनी चाहिए, ठीक है ना। तो <coughs> राज्य के संबंध में गांधी जी के राज्य संबंधी जो विचार थे उसके बारे में गांधी जी ने वास्तविक रूप में जो स्वतंत्रता मिलेगी उसके तीन प्रकार प्रकार बताए। उसमें पहला था सत्ता का विकेंद्रीकरण और दूसरा क्या है, राज्य का कार्यक्षेत्र न्यूनतम। राज्य सत्ता की बुराइयों को दूर करने के लिए उनका सुझाव ये है कि राज्य का कार्यक्षेत्र न्यूनतम होना चाहिए। राज्य का कार्यक्षेत्र क्या होना चाहिए? न्यूनतम। उसके द्वारा व्यक्ति के जीवन में कम से कम हस्तक्षेप किया जाना चाहिए। वे हेनरी डी थोरू के इस विचार से सहमत थे। सर्वोत्तम सरकार वह है जो सीमित, एक कोटेशन कहिए, हेनरी डी थोरू ने क्या कहा है? सर्वोत्तम सरकार वह है जो सबसे कम शासन करती हो। उनका कहना है कि स्वराज्य का अर्थ यह है कि व्यक्ति को सरकार के नियंत्रण में स्वतंत्र होने के का निरंतर प्रयत्न करना चाहिए, चाहे वे सरकार विदेशी हो या राष्ट्रीय, ठीक है ना। तो दूसरा बिंदु उन्होंने अध्ययन किया। तीसरा बिंदु क्या कहता है? अगला जो तीसरा बिंदु है, राज्य के प्रभुत्व के सिद्धांत का खंडन। क्या है? राज्य के प्रभुत्व के सिद्धांत का खंडन। राज्य के प्रभुत्व के सिद्धांत का खंडन। जो राज्य का प्रभुत्व है, संप्रभुता है, सर्वोच्च शक्ति है, उसके उस सिद्धांत का राज्य सर्वोच्च है, उस सिद्धांत का गांधी जी ने खंडन किया है संप्रभु के बारे में, प्रभुत्व के बारे में। गांधी जी व्यक्ति और राज्य के, राज्य में व्यक्ति को साध्य और राज्य को साधन मानते हैं। जैसे मैंने आपको बता दिया कि गांधी जी व्यक्ति को क्या मानते थे, साध्य और राज्य को क्या मानते थे, साधन मानते थे। और इस कारण से उनके द्वारा राज्य के प्रभुत्व सिद्धांत का खंडन किया गया। वे हीगल और सर्वाधिकारवादियों की इस बात को स्वीकार करने के लिए सदैव तैयार नहीं थे ओ कि, कि व्यक्ति राज्य की प्रत्येक आज्ञा माने। उनका कथन था कि राज्य जनता की भक्ति का हकदार तभी हो सकता है जब वे जनता की गांधी जी का कथन था कि राज्य जनता की भक्ति का हकदार तभी हो सकता है कि वे जनता के कल्याण की दिशा में आगे बढ़े और जनशक्ति पर आधारित हो। गांधी जी लिखते हैं, राजभक्ति का कोई एक परिवर्तनशील सिद्धांत नहीं है, वे तो एक पारस्परिक आदान प्रदान है। मतलब आप राज्य जैसा करेगा प्रजा उसी के का ही प्रतिरूप या फल उसे देगी, ठीक है। <clears throat> राज्य अगर लोक कल्याण का कार्य करेगा तो राज्य की जो सत्ता है वो बनी रहेगी, ठीक है। लेकिन अगर राज्य की जो सत्ता है, जो शासक है, वो अगर जनता पर अपने विचारों को रखेगा तो वहाँ पर उस राज्य का विनाश संभव है। इसलिए जैसे ही राज्य अपने कर्तव्यों से विमुख हो जाता है, जैसे मैंने आपको समझा दिया कि राज्य अपने कर्तव्यों से विमुख हो जाता है, जैसे सत्ता का दुरुपयोग करने लग जाता है तो जनता पर अन्याय और अत्याचार करने लगता है, तो ऐसे कानूनों का निर्माण करता है कि जो व्यक्ति के अंतःकरण के विरुद्ध हो तो वे जनता की भर्ती भक्ति प्राप्त करने का अधिकार खो बैठता है, मतलब राज्य का विनाश हो जाता है। ऐसी स्थिति में जनता का केवल अधिकार वर्णन करते हुए हो जाता है कि राज्य सत्ता का विरोध किया जाए। मतलब वो अगर ऐसी स्थिति आ जाती है तो जो उनकी प्रजा को क्या करना चाहिए कि वो राज्य सत्ता का विरोध करें, और इसका विरोध करने से क्या होगा, राज्य का विनाश या राज्य नष्ट हो जाएगा। अगला जो बिंदु है वो है गांधी जी का आदर्श समाज या अहिंसात्मक समाज या राम राज्य, ठीक है ना। गांधी जी के इस हिंसात्मक समाज को ही राम राज्य का नाम दिया गया है कि वहाँ पर सत्य और अहिंसा के साथ राम जो क्या थे, सत्यवादी थे, ठीक है ना। उन्होंने अपने पिता का वचनों का पालन किया, सत्य और अहिंसा का प्रयोग किया, तो उसी तरह की जो राम राज्य की कल्पना की किसने, गांधी जी ने। अहिंसात्मक समाज को क्या नाम दिया, राम राज्य का, आदर्श समाज का नाम दिया, ठीक है। तो इस जो ये टॉपिक है, हम अगली जो ऑनलाइन क्लास होगी महात्मा गांधी की चौथी ऑनलाइन क्लास में उसका अध्ययन करेंगे। Thank you.